नमस्कार आप देख रहे हैं MP News मैं हूनिधी आपके साथ कॉंग्रेस में अब भी उठा पटक का दौर जारी है क्योंकि कौन बनेगा PCC चीफ ये अब तक नेड़ने नहीं हो पाया है ऐसे में कॉंग्रेस और BJP दोनों ही अपनी बातें लेकर अपना पक्ष लेकर अड़ी हुई है सबसे पहले आपर कॉंग्रेस का पक्ष जानने की कोशिश करेंगे आपकें हमारे साथ जुर चुके हैं KP मिश्रा जी आपसे जाना चाहेंगे कि एक लंबा कारिकाल एक लंबा वक्त कॉंग्रेस को हो चुका है मध्यप्रदेश में लेकिन फिर भी अभी तक भी PCC चीफ की कुर्सी खाली है आपको क्या लगता है क्यों ये देर हो रही है क्यों इतना वक्त लग रहा है देखी कि पहली बात तो यहीं कमलाज जी के नेत्रत में सप्ता और संग्धन दोनों बहुत भी ताल्मेंचे चल रहे हैं इस बात को जल्दबाजी नहीं है और जूकि मामला लंबित है और हमारी नीटा सोनिया जांदी जी जो भी देने लेंगी वो सब को मानने होगा क्योंकि विधान चबा तुनाओ आगया था जाभूवा का इलेक्शन तो उसमें जो मामला लंबित था वो काफी जिनों से पें चर्चा की जा रही है कभी कांतिलाल फूरिया कभी सिंधिया कभी कमलनाथ आपको क्या लगता है कौन सा नाम इसमें मजबूती से आगया आएगा लेखिए ये पूरा नेने हमारे सिर्क नेत्वत को करना है और हमारे पास कई योग दियास का पक्ष जहां पर कहा जा रहा है कि बहुत सारे नाम है लिस्ट में तो इसलिए शायद देर हो रही है वहीं बीजेपी जो है वो क्या कहती है चलिए बीजेपी के ओर से इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके है उमेश शर्मा जी उमेज जी आपसे बात करना चाहेंगे कि कॉंग्रेस में एक लंबा समय हो चुका है कॉंग्रेस को मध्रदेश में लेकिन फिर भी PCC चीफ के नाम की घोशन अब तक नहीं हो पाई आपको क्या लगता है क्या मुश्किल आ रही है कॉंग्रेस को मंतन करना इनकी मजबूरी है यह मंतन नहीं करेगी तो पूरा जो सत्ता का मखने वो च्छाच में बदल जाएगा क्योंकि कमनाज जी की मजबूरी यह है कि कमनाज जी ने अगर PCC चीफ की कुरसी छोड़ दी जोटी रादी ते सिंधिया जी उसके सभाविक डावेदार है और जोटी रादी ते सिंधिया जी इन लोगों की नई उम्मीद बनके उब्रें है जी बिल्गुल वैसे अगर देखा जाए तो फिलाले के अलंबे लिस्ट है, कई नाम अभी इस रेस में चल रहे हैं, आपको क्या लगता है, कौन सा नाम बाजी मारेगा हैं आप? अब ये तो कांग्रेस पर्टी का अंत्रिक विशह है, वो जिसको भी बनाए हम तो उनके आने वाले अद्देश की प्रतिक्षा कर रहा है, पर मुझे नहीं लगता है कि जब तक याल्पमत की सरकार ठीकी होई है, तब तक कोई नया प्रदेश अद्देश कांग्रेस पर्टी को मिल पाएगा, ये जो बेल गारी है, इसके दोनों बेलों के हिस्सा पर कमनाज जी खुद जूते हैं, इसलिए मुझे लगता नहीं कि कोई नया प्रदेश अद्देश कांग्रेस पर्टी को मिलने वाला है, क्योंकि कमनाज जी की मजबूरी ये है कि अगर वो प्रदेश अद्देश जी की कुर्सी को छोड़ देते हैं, तो जो नया प्रदेश अद्देश आएगा, वो उन पर दबाव बना कर काम करेगा, और उन दबाव से मुक्त रहना चाहते हैं, कमनाज जी, इसलिए मुझे लग रहा है कि शायद कांतिलाल बूरिया जी के उपर दाल लगा जा सकता है, पर जो ती रदिति इंद्दिया जी भी इते कच्चे किलारी नहीं है, मुझे लग रहा है कि इनका ये जो आंत्रिक संगर से ये और ज्यादा परवान चलेगा, जी उमेजी बहुत बहुत धनिवाद हमसे जुड़ने के लिए, तो देखा आपने की कौन बनेग जो आपने वाद